से दिल्ली से भोपाल आ रही थी और
भैया शांत रहिए ना, आवाज आवाज नहीं, आवाज
एक मिनट बाकी सब शांत।
उसमें एक वीडियो वायरल हो रहा है और उस वीडियो में तमाम पैसेंजर्स के साथ आपकी बहस हो रही है। और वो कह रहे हैं कि एक जनप्रतिनिधि होने के नाते पैसेंजर्स आपसे मतलब बहस चल रही है।
सामने देखिए दीदी।
भोपाल सांसद Sadhvi Pragya Thakur प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रही हैं।
क्या है कि सांसद मैं हूं, लेकिन एक मनुष्य भी हूं, एक सन्यासी भी हूं, और मैं कभी किसी भी कानून का उल्लंघन नहीं करती। और जहां तक होता है कि मैं उल्लंघन करने भी नहीं देती, और अगर कोई गलत काम करता है तो मैं उसका प्रतिरोध अवश्य करती हूं। ये मेरे सिद्धांतों में है। मैं यात्रा कर रही थी स्पाइस जेट से। मेरा, मैंने टिकट बनवाया, मुझे रीढ़ की हड्डी की तकलीफ है, पैरों में तकलीफ है, इसलिए मुझे स्पेशियस जगह, स्पेशियस सीट चाहिए जिसमें हम थोड़ा अपने पैरों को ठीक से रख सकते हैं। वहां पर हमें सीट दी गई। जब बोर्डिंग बनने के, जब वहां लेकर लेके आते हैं तो एक ये होता है कि व्यक्ति लेने जाता है, व्हील चेयर से लेकर के आता है। उसके बाद मेरा बोर्डिंग बना तो ए, ए वन, मैं टिकट दिखाती हूँ आपको, ये ए वन सीट है मेरी, ठीक है, ये मेरा टिकट है और ए वन सीट मुझे दी गई और इसका मैंने एक्स्ट्रा चार्ज भी दिया क्योंकि उसमें लगा तो मैंने वो दिया। एक सामान्य व्यक्ति की तरह मैं यात्रा कर रही हूं। मैं जब उस सीट पर मुझे व्हील चेयर से लाया गया, उसमें बिठा दिया गया। जब मैं वहां बैठती हूं उस सीट पर तो थोड़ी देर बाद फिर वहां से हमसे कहा जाता है, एयर होस्टेज कहती है कि आप इस सीट पर मत बैठिए, कुछ उनको प्रॉब्लम होता है। फिर दो लोग आते हैं कि आप इस सीट पर मत बैठिए, तो मैंने कहा कारण क्या है? बोले ये इमरजेंसी सीट है। और वो जो सीट थी, मेन गेट जो होता है फ्लाइट का, उसके बाद पार्टीशन लगा रहता है, उस पार्टीशन के बाद की सीट थी। ना उस पे था कि आ, ये इमरजेंसी सीट है, ना वो खिलने वाला गेट था, ना ही वो खुलता है, ना ही उस पे लिखा हुआ है, ना कोई नियम है, सिद्धांत है, कुछ नहीं है उसका। लेकिन मैं बैठी हूं तो मुझे हटाया जा रहा है। मैंने कहा कि अगर कोई ऐसी बात है तो आप मुझे नियम दे दीजिए, इसकी एक नियमावली होती है वो मुझे दे दीजिए, रूल बुक है वो जिसको कहते हैं आप वो दे दीजिए मुझे, हम उसमें नियम देख लेते हैं, आपको कुछ कहने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और हमें भी कुछ सुनने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर मैं यात्रा कर सकती हूँ पीछे बैठ के कर लूंगी, नहीं कर सकती हूँ तो मैं वापस जाऊंगी। ये मेरा उनसे कहना था। कुछ लोग आ गए, उन्होंने कहा आप रूल बुक दीजिए ना, पर उनके पास रूल बुक नहीं थी और ना ही कोई ऐसा रूल था कि अगर इमरजेंसी सीट होती तो आप लोगों ने भी देखा होगा, पूरा देश जानता है इस चीज को।
वो क्या होता है, उसमें इमरजेंसी लिखा रहता है, वो गेट खुलता है और उसके सब नियम सिद्धांत उनको, यात्रियों को बताए जाते हैं कि आपको दूसरों की हेल्प करना है। परंतु यहाँ जिस सीट पर जो सीट मुझे दी गई थी उस सीट पर ऐसा कुछ भी नहीं था। मैं, मैंने उनसे कहा मुझे रूल बुक चाहिए। कुछ लोग आए, उन्होंने कहा कि क्या हो रहा है यहाँ, क्यों ऐसा लेट हो रही है फ्लाइट। तो फ्लाइट किसके कारण लेट हो रही है? फ्लाइट स्पाइस जेट के जो स्टाफ था उसके कारण लेट हो रही है। हमने अपनी बात कही कि हमें रूल बुक दे दो, बस हो गया। अब अगर वहां इमरजेंसी सीट होती तो उसमें निश्चित रूप से वो नियम कानून होते, ऐसा कुछ भी नहीं था। लोगों ने कहा कि क्यों नहीं दे रहे हो, इसकी रूल बुक क्यों नहीं दे रहे हो, आपके पास होना चाहिए और आपको देना चाहिए। फिर भी लोगों को शायद ऐसा लगा कि मैं अपनी वीआईपी गिरी दिखा रही हूं, मैं एक नॉर्मल व्यक्ति हूं, मैं एक सन्यासी हूं और मैं उसी भाव में रहती हूं कि मैं जो जन सामान्य की पीड़ा है वो मैं समझती हूं। मैंने रूल बुक इसलिए मांगी कि आप मुझे रूल बुक दीजिए जिससे हर व्यक्ति का अधिकार है और उस वो अधिकार व्यक्ति के पास होना है, जानना चाहिए, उसको जानने का अधिकार है। आप फ्लाइट में यात्रा कर रहे हैं, मैं एक जिम्मेदार सांसद हूं और एक व्यक्ति भी हूं। मैं चाहती हूं इस बात को कि कैसे भी करके अगर हम यात्रा कर रहे हैं तो वो उन नियमों के अंतर्गत यात्रा करें जिसमें हम भी सुरक्षित रहें और बाकी सभी पूरी फ्लाइट के जितने यात्री हैं वो सुरक्षित रहें और फ्लाइट सुरक्षित रहे। आपको ये भी जानकारी होगी कि मैं वहां की मेंबर होती हूं, मैं वहां की चेयरमैन होती हूं, मेरे अंडर में छह सदस्य आते हैं एयरपोर्ट एयरपोर्ट अथॉरिटी के। मैं उन सदस्य को या मैं जनता को क्या जवाब दूंगी अगर मैं ही गलत करूंगी तो? मेरी सीट है, मैं उस पर बैठी हूं, आपने मुझे अलॉट की है सीट और इसलिए मैं बैठी हूं। मैं कोई अधिकार नहीं बता रही थी कि मैं सांसद हूं इसलिए मेरे मुझे ऐसा होना चाहिए, लेकिन जंग जनता को ये जानने का अधिकार है कि कहां गलत हो रहा है। और जो लोग ये बोल रहे थे कि अरे तुम्हें तो शर्म नहीं है, तुम्हें तो ऐसा, उनकी मानसिकता कुछ है ही नहीं। वो अपने सिर्फ व्यक्तिगत जीवन और व्यक्तिगत सुख और निहित स्वार्थ के लिए जीते हैं। उन्हें जानना चाहिए था कि आखिर ये रूल बुक क्यों नहीं है। आज को वो ये नियम तोड़ रहे हैं, कल को दूसरे और नियम तोड़ सकते हैं, जिसके कारण उड़ती हुई फ्लाइट किसी संकट में आती है तो फ्लाइट वाले हाथ खड़े कर देंगे, कंपनी हाथ खड़े कर देगी और जनता को तो कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि उन्हें तो नियम जानने से कोई मतलब ही नहीं। उन्हें तो इतना होना चाहिए हम आए हैं, हमारा सुख दिखना चाहिए। मैं इसी जनता के लिए खुद को कष्ट में डालती हूँ, खुद कष्ट सहन करती हूँ।